congress निकल पड़ी है मिशन 156 पर। तो वहीं congress की बैठक पर bjp प्रदेश अध्यक्ष cp joshi ने निशाना साधा और News18 से खास बातचीत में कहा कि congress चाहे जितनी भी बैठकें कर ले लेकिन फायदा कुछ नहीं है। भले ही congress 156 का आंकड़ा लेकर आगे बढ़ रही हो, लेकिन इस चुनाव में 156 से भी कई ज्यादा सीटें bjp को हासिल होने वाली है। सुनिए और क्या कुछ कहा उन्होंने।
जोशी साहब, congress पार्टी ने आज महत्वपूर्ण बैठक की जयपुर में, 156 का आंकड़ा दिया है। क्या लगता है 156 सीटें bjp congress ला रही है राजस्थान में?
156 से भी ज्यादा आएगी, वो भारतीय जनता पार्टी की आएगी। congress पार्टी को अपनी 4.5 वर्षों में जो उन्होंने काम किया, एक बार उनका आकलन करना चाहिए कि आपने 4.5 वर्षों में सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार करने के अलावा क्या किया, आपने कुर्सी बचाने के अलावा क्या किया। आप कुर्सी बचाओ, बाकी आप लोग खुला भ्रष्टाचार करो, व्यभिचार करो, दुष्कर्म करो, बजरी माफिया में शामिल हो जाओ, पेपर लीक करो, कितने अपराध बढ़े हैं और इन सब में congress पार्टी और congress पार्टी के नेता शामिल हैं। तो congress अपने आप आत्मचिंतन करे कि आपने कहा था कि 4.5 वर्ष पहले हम संपूर्ण कर्जा माफ करेंगे किसानों का, क्या हुआ उस किसान कर्जे का? आज वो किसान कमर कस के बैठा है कि आइए आप मैदान में। आज वो युवा कमर कस के बैठा है कि आपने बेरोजगारी भत्ता तो नहीं दिया, लेकिन लाखों युवाओं का भविष्य बर्बाद आपने क्यों किया? कितनी आत्मा और किसी की मन की आह निकलती है, बद्दुआ निकलती है तो अच्छे अच्छों को समाप्त कर देती है, लेकिन आपने सत्ता के लालच में कितने लाखों लोगों का भविष्य खराब किया, लाखों किसानों का भविष्य खराब किया, कितने लोगों ने आत्महत्या कर ली, उन सब के जिम्मेदार congress पार्टी और उनके मुखिया हैं।
कैमरा पर्सन अंकित के साथ लखवीर सिंह शेखावत, News 18 Delhi.
Congress flop film की फ्लॉप शो, ये बयान नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने दिए हैं। जमकर congress पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि congress फ्लॉप फिल्म का फ्लॉप शो है। साथ ही कहा कि ये बार बार हमारे राष्ट्रीय नेताओं के नाम लेकर अपनी ही पार्टी के आलाकमान को डराने का काम करते हैं। सुनिए और क्या कुछ कहा।
मैंने कहा ना, congress इस समय फ्लॉप फिल्म का वो शो है जहां हम देखा करते थे घटी दरों में टिकट लेने के लिए लोग नहीं मिलते, इसलिए हो सकता है इधर उधर से घेर के वो टिकट देने की बात करें। भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी, क्या नहीं करेगी, कब करेगी, रणनीति क्या है, ये हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व, हमारा प्रदेश नेतृत्व तय करेगा। उस पर टिप्पणी करने का मुझे अधिकार नहीं, पर यह कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी चुनावी वर्ष की पार्टी नहीं है। हम चुनावी वर्ष में संगठन को गढ़ते नहीं है। जिस प्रकार congress ने अभी कुछ ही एक महीने पहले अपने प्रदेश पीसीसी को बनाया, भारतीय जनता पार्टी वो पार्टी है जो पांचों साल बूथ से लेकर प्रदेश तक संगठनात्मक बात करती है, सिद्धांतिक बात करती है। इसलिए कहां भारतीय जनता पार्टी और कहां congress का थैला संगठन, कहां क्या मुकाबला ही नहीं है।
तो एक और bjp Congress पर निशाना साध रही है, तो वहीं congress की आज की बैठकों के बाद congress के मंत्री और विधायक बेहद उत्साहित दिखे। मीडिया से बातचीत में मंत्री विधायकों ने प्रदेश में एंटी इनकम्बेंसी से इंकार किया और दावा किया कि गहलोत सरकार सूबे में फिर से रिपीट होने जा रही है। भाजपा कोरी झूठ फैला रही है और वो congress सरकार के विकास के आगे मुकाबले में कहीं नहीं ठहर पाएगी।
आज हमारा सीधा जो है इस मीटिंग का जो तात्पर्य और ध्येय था वो ये था कि हम आगामी जो हमारे पास में जो समय बचा है उस समय के अंदर हम तारीख वाइज, हम कैलेंडर वाइज जो है सारे प्रोग्राम सेट करें। कहाँ हमें आपके राहुल गांधी जी को बुलाना है, सोनिया गांधी जी को बुलाना है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे जी को बुलाना है, प्रियंका जी को बुलाना है। ये हमारी आम सभाएं उन कार्यकर्ताओं के बीच में बैठकर आम सभाएं करेंगे।
हार और जीत सत्ता में चलती रहती है, लेकिन आप राजस्थान की पुलिस का सम्मान नहीं कर सकते। इसलिए bjp ये तय कर ले, जिस भाषा में bjp चाहेगी उस भाषा में जवाब देंगे, लेकिन bjp हमारे डेवलपमेंट और वेलफेयर के मॉडल को झूठ, फरेब और धोखे से दबाना चाहे वो संभव नहीं होगा।
आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी जो झूठ परोस रही है, जिनके पास कुछ कहने को नहीं है, 2018 में अगर राजस्थान की जनता ने congress की सरकार बनाई तो 2019 में 4 महीने बाद 25 के 25 सांसद bjp को भी दिए, तो क्या उनसे अकाउंट लेने का टाइम नहीं है? 4 महीने बाद लोकसभा का चुनाव है, 25 सांसद जिस प्रदेश ने bjp को दिए हैं उनसे भी तो हिसाब मांगने का टाइम है।